प्रदेश पे दिन पर दिन जिस तरह अपराध बलते जा रहे हैं वहीं यूपी पुलिस की नाकामी और शितिलता भी बार-बार सामने देखने को मिल रही है आपको बता दे कि प्रदेश पे बलते हुए अपराधी ग्राफ का एक बड़ा कारण पुलिस की घेर जिम्मेदाराना कारिशेली भी है वहीं कानपूर की अनप्रोफेशनल पुलिस की कारिशेली का एक शर्मसार कर देने वाला मामला सामने आया है ताजा मामला कानपूर के थाना काकर देव शास्त्री नगर का है तस्वीरों में आप देख सकते है कि शास्त्री नगर चोकी इंचार्ज किस तरह से लागडाउन का पालन आम जंता से करवाता मज़र आ रहा है तस्वीरों में एक शक्स जो किसी काम से घर के निकला था और मास्क भी लगाया है जब कि महाशे खुद मास्क नहीं लगाए है अब सवाल ये उड़ता है कि योगी सरकार की पुलिस की वज़ा क्या है यूपी पुलिस कि अपना काम कर रही है तारशाही का रवया अख्तियार करके लोगों को डरा कर धंका कर नियमों के नाम पर उनके साथ मापिक के मामले कानी गलों से अबदरता पोड़ विवार तो लोगो हाज जोड़ा रहा हूं है सर अज जोड़ा रहा हूं सर गलती होगे कानपूर्ण में कानपूर्ण में जो बड़े मामले हुए है इन कभी मामलों में यूपी पुलिशी खैर जिन्मेदारानाक कारिशैली और शितुलता देखने को मिली है और ये एक बड़ा मामला कानपूर्ण में सामने आया है जिसमें उस शक्स को किस तरह से जो कि इंचार शाक्तिन नगर धमका रहा है मारने की कोशिश कर रहा है और गालिया भी दे रहा है तो ये है उत्तरपडेश पुलिस का शर्म सार कर देने वाला एक चेहरा जिसमें तस्वीरों से साफ साफ जाहिर हो रहा है क्लीजिन तस्वीरे केटिन खिलाफ़क ल्यूज अपने दर्शतों दर्शतों कर पहुचा रहा है है समान लेने आया तो मुझे नहीं करूंगा तो जानते नहीं हो नहीं सर हम कहां जाए रहे हैं कि हम निकल लाएं हम मास्क नहीं लगाएं तो बिना मास्का क्यों काट देंगे सर सब्सक्राइब लगाएं तो जा रहते राष्टे से बोलो कि माद अधा जोड़ा रहा हूं है सर हाज जोड़ा रहां हूं सर गलती जो वह जो गई लोग जा रहे हैं